सबसे पहले सैयद जफर इस्लाम साहब, देश की अर्थव्यवस्था में एनडीए सरकार की जो हालत है वो अच्छी रही है, उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, तीस फीसदी लोगों का ये मानना है। क्या ये आंकड़े आपकी पीठ थपथपाने के लिए काफी हैं?
देखिए, <clears throat> शायद अगर पेंडेमिक नहीं होता तो ये 30 परसेंट जो है और जो बाईस परसेंट और जो है कि अच्छा और कुछ अच्छा ऐसे जो आपने कहा, मतलब बावन परसेंट जो नंबर है वो शायद बानवे या पंचानवे परसेंट होता है। इस सात सालों में देखिए बहुत सारे आंकड़े इंपॉर्टेंट है। सात सालों में साइज ऑफ द इकोनॉमी जो है डबल हो गया। 2014 में F Y two two thousand fourteen में अगर देखिए तो size of the GDP जो था वो 112 लाख करोड़ का था। आज अगर देखिए जो एस्टिमेट्स, लेटेस्ट एस्टिमेट्स आया है उसके हिसाब से अगर रफली देखिए तो 230 या 232 लाख करोड़ का, मतलब डबल हो गया है। उस बीच में हमने एक सवा डेढ़ साल बहुत ही खतरनाक, बहुत ही खराब और खासकर लॉकडाउन जैसे जगह में जहां पर हमने देखा था माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट जो है जीडीपी उस क्वार्टर का गिरा था, उसके बावजूद भी आज अगर इस तरह से तेजी से अर्थव्यवस्था बढ़ी है कि दुनिया की पांचवी नंबर या छठी नंबर पे जो है आज शायद लेटेस्ट आंकड़ा आने के बाद पांचवी नंबर के इकोनॉमी हमारी दुनिया की होगी। सिर्फ you, you, Japan, China, US और जर्मनी के बाद इंडिया हो गया, यूके हमारे पीछे हो जाएगा। लेकिन अगर इस जिस रफ्तार से चल रही है, अगर इसी रफ्तार से चलती रही तो 2030 में हिंदुस्तान की इकोनॉमी जो है वो नंबर थ्री पे आ जाएगी। जापान और जर्मनी दोनों हमारे पीछे हो जाएंगे।
लेकिन आप खुद ही मान रहे हैं जफर साहब की नेगेटिव ग्रोथ देखी जीडीपी ने, उसके लिए कोरोना जिम्मेदार था।
उससे समझ
चलिए कोरोना को माइनस कर देते हैं, 2020 के पहले की बात कर लेते हैं।
नहीं, एक मिनट, पूरी बात खत्म। बाथम जी, बाथम जी,
2020 के पहले क्या देश की अर्थव्यवस्था ऐसी थी जिसको देखकर यह कहा जा सके कि हाँ वर्ल्ड में यानी कि विश्व में भारत अर्थव्यवस्था के लिहाज से बेहद मजबूती की ओर बढ़ रहा है?
देखिए 2013 में देखिए तो पॉलिसी पैरालिसिस थी। 2014 में जब हमने सरकार बनाई उससे पहले कि अगर आप सारी रिपोर्ट दुनिया की देख लें, हिंदुस्तान के हर न्यूज़पेपर, हर चैनल और सबकी रिपोर्ट उठा के देखें तो बोलेगा चरमराती इकोनॉमी, पॉलिसी पैरालिसिस, करप्शन और करप्शन और सिर्फ स्कैम्स हो रहे थे 2014 के बाद। और उस वक्त 112 लाख करोड़ की इकोनॉमी थी। 2014 के बाद तेजी से बढ़ी और हमने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स किए। हमने सरकार ने बिल्कुल फैसला किया था, आदरणीय मोदी जी ने कहा था कि हम स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स करेंगे, हम बड़े-बड़े फैसले लेंगे जो इकोनॉमी अर्थव्यवस्था को पटरी पे लाने के लिए और पॉलिसी पैरालिसिस की जगह पॉलिसी इनिशिएटिव की बात होगी।
ठीक है, एक बार आंकड़े दिखा देते हैं अपने दर्शकों को कि कोरोना का आर्थिक व्यवस्था पर दरअसल क्या असर पड़ा है। सुधार हुआ है इकतीस फीसदी का मानना है, कोई बदलाव नहीं हुआ है तैंतीस फीसदी का मानना है, जबकि खराब हुई अर्थव्यवस्था ये बत्तीस फीसदी का मानना है। यानी कि, यानी कि लगभग अगर आंकड़ों को कुल मिलाकर देखा जाए तो एक स्थिति जो खराब, बहुत खराब और नहीं बदली है, उसमें लगभग एक जैसे ही आंकड़े दिखाई दे रहे हैं। गौरव वल्लभ जी का रुख मैं करना चाहूंगी। गौरव जी, सैयद जफर इस्लाम ये कह रहे हैं कि कोरोना की वजह से आर्थिक स्थिति बिगड़ गई, ये हम सभी जानते हैं और हमने एक नेगेटिव ग्रोथ देखी, जीडीपी पर भी इसका असर देखा गया। लेकिन अब जो प्रोजेक्टेड ग्रोथ दी गई है जो कि लगभग नौ दशमलव दो फीसदी की बताई गई है, ये आपको लगता नहीं कि बहुत ओवर एम्बिशियस टारगेट है और ये कैसे अचीव करेगी सरकार, ये पूछना बेहद जरूरी है।
नेहा जी, सबसे पहले तो जो भाजपा के प्रवक्ता महोदय ने बोला, 16-17 में हमारी जीडीपी ग्रोथ थी 8.3 प्रतिशत और 19-20 में वो घटके हो गई 4.2 प्रतिशत, जब तक कोरोना देश में एंटर नहीं किया था। तो आपने जीडीपी को आधा तो कोरोना के पहले ही कर दिया, फिर कोरोना में माइनस सेवन पॉइंट थ्री पीछे जाके अगर आप 9% आगे आ रहे हो नेहा जी, तो ये तो वही बात हो गई, 100 में पहले 7.5 पीछे जाओ लगभग और फिर उस 93.5 पे 9% आगे आओ, तो वो ग्रोथ होती है एक सवा परसेंट की। क्या इस ग्रोथ के लिए जफर इस्लाम जी को यहाँ पे मैं शाबाशी दूं या देश इसलिए शाबाशी दे कि किसान आज 27 रुपए कमाता है और इनकी पार्टी के मुख्य दोस्त गौतम अडानी जी 1002 करोड़ रुपए कमाते हैं। ऑक्सफैम की रिपोर्ट आती है कि 2021 में 84% हिंदुस्तानियों की आय घटी है। मैं ये नहीं कह रहा हूं स्थिर रही है, बाकी 13-14% की स्थिर रही होगी। हाँ, गौतम अडानी की आय 8 गुना बढ़ी कोरोना काल में, मुकेश अंबानी की आय डबल हुई कोरोना काल में।
चौसठ फीसदी लोगों की आय में कमी आई है।
ये क्या एक इनका इकोनॉमिक मॉडल है कि बेरोजगारी की दर, प्लीज।
गौरव जी, ये हमारे survey में भी सामने आया है, चौसठ फीसदी लोगों की इनकम लेवल्स कम हुए हैं।